Hello everyone, welcome to today's video. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बिटकॉइन का नेक्स्ट मूव एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है, क्या हम यहाँ से नीचे जा रहे हैं एंड जो भी ऊपर नीचे होने वाला है क्यों होने वाला है उसके बारे में हम आपको एक अपनी रीजनिंग देंगे। बाकी आप अपने हिसाब से उस पर ट्रेड कर सकते हो। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम चलेंगे बिटकॉइन के चार्ट की साइड एंड बिटकॉइन पे अगर हम डेली में ऑब्जर्व करें तो हमें एक क्लियर बेयर फ्लैग पैटर्न दिख रहा है। बेयर फ्लैग पैटर्न कैसा होता है कि हम इसके मिडल, मिडल वाले एरिया तक जाते हैं, फिर हम यहाँ से रिजेक्शन लेते हैं। तो दैट इज़ 38,800 के आसपास वो सेक्शन पड़ रहा है। तो 38,800 डॉलर्स के आसपास से हम एक डाउनवर्ड मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि हमें एक अच्छा टारगेट देता है वापस से 33,000 डॉलर्स की एरिया पे। तो ये तो डेली का चार्ट है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप 4 आवर्स में ट्रेड नहीं कर सकते हो। ओके, सो लेट्स सी कि शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में हमें क्या दिख रहा है। 38,800 डॉलर्स के आसपास तक हम जाएंगे, जो कि हमारा लास्ट टाइम का पीक था। एंड अभी अगर हम इसको 1 आवर के टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो हमें देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे हम बार बार इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करने की कोशिश करें, that is 37,800 dollars, and bar bar rejection हमें देखने को मिल रहे हैं।
अबे मेरे को तो अंदर लो।
साथ ही साथ हम एक वॉल्यूम ट्रेंड यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं जो कि डिक्रीजिंग है, जो कि एक BEARISH सिग्नल रहता है कि हमारी वॉल्यूम मार्केट में डिक्रीज़ हो रही है हर कैंडल के साथ। तो हो सकता है कि एक सडन डाउनवर्ड मूव यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। अब ये सारा जो मूव्स है हमें पता है कि स्टॉक मार्केट से बहुत हाईली इन्फ्लुएंस होता है, तो हम स्टॉक मार्केट की साइड से देखते हैं कि क्या चल रहा है। तो एस एन पी 500 के हिसाब से हमने देखा था कि we were expecting a bounce back from this area. अगर आप हमारे प्रीवियस वीडियोस देखोगे जिसमें हम कंपेयर करते हैं तो हमने ये एक सपोर्ट बनाया था, क्योंकि लास्ट टाइम ये सपोर्ट की तरह काम किया था, तो वहीं से हमने देखा एक अच्छा bounce back S and P 500 पे भी आया। प्योरली टेक्निकल एनालिसिस अगर हम देखें तो 5% जंप हमें देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे हमें 200 एम ए से रिजेक्शन मिलने के अच्छे खासे चांसेस हैं डेली में। एंड यहाँ पे हो सकता है कि मंडे का जो स्टॉक मार्केट है वो रेड हो। हम देख रहे हैं बार बार कि फ्राइडेज जो हो रहे हैं बहुत ज़्यादा बुलिश हो रहे हैं एंड बाकी जब मंडेज आ रहा है तो मार्केट क्रैश हो रहा है। जब भी मार्केट क्रैश हो रहा है तो बिटकॉइन साथ में क्रैश हो रहा है। तो यू कैन एक्सपेक्ट कि अभी एक अनडिसाइडेड मूवमेंट होने वाला है बिटकॉइन के मार्केट में, crypto के मार्केट में, जो कि मंडे को मार्केट ओपनिंग, मतलब जो रात को 8 बजे यूएस मार्केट ओपनिंग होगी, उससे हाईली इन्फ्लुएंस होने वाला है कि मार्केट में क्या होगा। And that is when I am expecting our bear flag to break down. ठीक है,
अरे जरा बारी बारी से आने दो।
ये मेरा शॉर्ट टर्म एनालिसिस रहेगा। एंड अगर हम उसको रफली देखें तो हम ऊपर जाएंगे, then we will break down to these levels 33,000 dollars के। That is purely my analysis. अगर आपके पास कोई और एनालिसिस है you can share it to me on Twitter. बाकी हम बात करने वाले हैं यहाँ पे इथीरियम की। इथीरियम ने बहुत ज़्यादा गेन करा है, ढाई हज़ार डॉलर पे इथीरियम चल रहा है। एंड अगर आपको याद होगा हमने 1950 से 2150 के बीच में टारगेट्स लगा रखे हैं। Still these are my buying targets. मैं इथीरियम को वहीं पे बाई करूँगा। साथ ही साथ मेरी एस आई पी चल ही रही है, मैं डेली सत्तर डॉलर का बिटकॉइन और इथीरियम बाय यहाँ पे कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है कि डिप में अगर आप बाय करते हो तो ही आपको एक बहुत अच्छा अपसाइड मिलता है। इथीरियम और बिटकॉइन जैसे कॉइन्स में फिफ्टी परसेंट गेन करना बहुत मुश्किल है अनलेस आप डिप्स में बाय करते हो। डिप्स में बाय करोगे तो यहाँ से आप आराम से हंड्रेड परसेंट गेन कर सकते हो। अगर हम वापस से ऑल टाइम हाई पे जाते हैं, ऑल टाइम हाई के लिए हमने ये आपको दो पैरेलल लाइंस दी हैं जिनके इसके बीच में हम बिटकॉइन को इस टाइम पे ट्रेस कर रहे हैं। ओके, सो याद रखना आज मैं प्रोबेबली बाइंग नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मार्केट मुझे पता है कि यहाँ से नीचे जाने के ज़्यादा चांसेस है। अगर हम कंपेयर करें, आप देख रहे हो डेली में भी वॉल्यूम ट्रेंड डाउनवर्ड की साइज़ है। अगर आप प्राइस एक्शन ट्रेडिंग जानते हो तो आपको पता होगा कि वॉल्यूम ट्रेंड जब भी डाउन साइड होता है तो हम एक रिवर्सल देखते हैं जो भी ट्रेंड होता है। एंड अभी ट्रेंड क्या है हमारा, हमारा ट्रेंड इस टाइम पे ऊपर जा रहा है एंड वॉल्यूम नीचे जा रहा है, तो that becomes a bearish divergence and हम नीचे गिरते हैं। ओके, तो that will be my analysis. And मेरा जो प्राइम इस टाइम पे बेस्ट कॉइन होगा बाय करने के लिए वो रहेगा लूना। 52, 46, 48, 50, these are the price points जहाँ मैं लूना को उठाने की बहुत कोशिश करूँगा एंड वहीं पे उठाऊंगा। And A R will be my other coin जिसको मैं यहाँ पे पिकअप करूँगा। अगर मुझे फैंटम 2 से नीचे मिलता है then I also pick up Fantom, because layer ones की साइड में सबसे जल्दी हम गेन देखते हैं, तो इसमें से आधे लेयर वंस ही है जिनको हम पिक कर रहे हैं। तो that will be my analysis for today. If you like the video please let me know in the comments and like कर देना वीडियो को अगर आपको ट्रेड सेटअप अच्छा लगा। अगर आपका खुद का कुछ ट्रेड सेटअप है या आपको लग रहा है कि बुलिश होने वाले हैं हम, तो do share it to me on Twitter and Twitter पे हम आपका आंसर देंगे। तो that is it for this update guys. We are going to do a twenty thousand rupees giveaway very very soon, तो do tune in for that and subscribe for that.